दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे ऑर्डिनल्स के ORDI coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स, एंट्री पॉइंट्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स करेंगे। करंटली कॉइन 23 USD पर ट्रेड कर रहा है। जिस टाइप से हमने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, एज इट इज़ ये कॉइन मूव कर रहा है और एज इट इज़ ये कॉइन बैक टू बैक नए लेवल्स को ट्राई कर रहा है। अभी इस कॉइन के नेक्स्ट टारगेट क्या रहेंगे, कहाँ तक प्राइस जा सकती है, आप अगर इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं तो किस लेवल पर एंट्री लेकर के एक अच्छा खासा क्विक प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। करंटली कॉइन 23 USD पर ट्रेड कर रहा है। डेली का चार्ट ओपन करें तो लिस्टिंग के बाद से बैक टू बैक ये कॉइन मूव कर रहा है और 5.9 यानी ऑलमोस्ट 6 USD वाले लेवल से इस कॉइन ने अभी तक 400% से ज़्यादा का मूव लिया है और उसी टाइम से हम आपको रेगुलर गाइड कर रहे हैं और हमने जो टारगेट्स आपको बताए थे उन लेवल्स को इस कॉइन ने हिट किया है और नवंबर एंड वाले जो टारगेट बताए थे उन लेवल्स तक भी ये कॉइन ऑलमोस्ट फर्स्ट लेवल तक चला गया था 26 से ऊपर और आई होप आपने एक अच्छा खासा क्विक प्रॉफिट भी इसमें जनरेट किया था। प्रीवियसली एट्थ ऑफ नवंबर को हमने आपको 16 टू 18 वाला क्विक टारगेट बताया था, उस टाइम पर इस कॉइन ने हिट किया। उसके बाद उस लेवल के को क्रॉस करता है अगर तो 22 से लेकर 24 तक जाएगा। टेंथ ऑफ नवंबर को हमने 22 और 24 वाले लेवल आपको क्विक टारगेट बताए थे। उसके बाद ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को 22.5 और 25 वाले क्विक टारगेट बताए थे। एज इट इज़ इस कॉइन ने हिट किए थे ये लेवल्स और 27 तक प्राइस चली गई थी। हमने ये भी बताया था कि ये कॉइन नवंबर एंड तक 26 से लेके 30 USD तक इजीली चला जाएगा। जो इतने टाइम होल्ड कर सकते हैं वो 26 से लेके 30 USD तक का लेवल टारगेट रख सकते हैं। अगर आप देखें तो 26 से ऊपर तो ये कॉइन अभी चला गया था और 30 USD की अगर बात करें तो 30 USD को भी अभी ये कॉइन ट्राई कर लेगा, यानी ऑलमोस्ट ये कॉइन बुलिश है और नए लेवल्स को ट्राई कर रहा है। हाल ही में इस कॉइन की लिस्टिंग जो है वो बिनांस पर हुई है और ये फर्स्ट टोकन है जो कि क्रिएट किया गया है accordingly with BRC twenty fungible token पर स्टैंडर्ड है ये बिट और बिटकॉइन ब्लॉकचेन पर ये फंजिबल टोकन जो है वो स्टैंडर्ड है। इस वजह से इसमें इस टाइप का मूवमेंट देखने को मिल रहा है। दूसरा, अगर इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई, मैक्सिमम सप्लाई की बात करें तो 21 मिलियन जितनी बिटकॉइन की मैक्सिमम सप्लाई है उतनी ही इसकी मैक्सिमम सप्लाई है। साथ के साथ में सर्कुलेटिंग सप्लाई में भी टोटल कॉइन्स जो है वो अभी सर्कुलेटिंग में है। तो आने वाले टाइम में कॉइन रिलीज होने टाइप का ऐसे कोई सिचुएशन नहीं बनने वाली है। दूसरा, लिस्टिंग के बाद से ही ये coin back to back move कर रहा है, अच्छी खासी मार्केट कैप इस कॉइन ने कैप्चर की है और बहुत सारी पार्टनरशिप इस कॉइन में देखने को मिल रही है। बहुत सारा इन्वेस्टमेंट इस कॉइन में अभी बैक टू बैक आ रहा है। अभी अगर बात करें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की, तो डेली के अंदर इस कॉइन को 20 यूएसडी वाला सपोर्ट एरिया है। ऊपर की तरफ 24, 25, 24 यूएसडी वाला जो लेवल है वो एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस एरिया है डेली के अंदर। और उस लेवल से 25 यूएसडी वाले लेवल से इस कॉइन को रिजेक्शन फेस करने को मिला और यहाँ पर इसने सपोर्ट मेंटेन किया हुआ है। ऊपर अगर ये ट्राई करता तो नॉर्मल रिजेक्शन 24, 25 वाले लेवल से देखने को मिल सकता वापस से, तो वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और वो ब्रेक करता तो फिर वापस से 27, 28 और नेक्स्ट 30 यूएसडी वाला टारगेट रहेगा। अब जिन्होंने प्रीवियस टाइम से हमारे वीडियोस को जो फॉलो कर रहे हैं, जहाँ पर एक कॉइन टेन यूएसडी पर था, ट्वेल्व यूएसडी पर था, तब से हम आपको रेगुलर गाइड कर रहे हैं और बता भी रहे हैं कि यहाँ से आप अच्छा खासा होल्ड कर सकते हैं, नवंबर एंड तक ये कॉइन चला जाएगा। तो जिन्होंने होल्ड कर रखा है उनके पोर्टफोलियो में 100 या 200% से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। अब यहाँ पर एक सिचुएशन ये है कि जिन्होंने बाई नहीं किया था वो क्या करें, क्योंकि यहाँ पर तो ये coin back to back move कर रहा है और अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी भी नहीं दे रहा है, यानी कि बाइंग लेवल जो है वो भी नहीं आ रहे, डंप भी नहीं कर रहा, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से आप एक रिस्की एंट्री ले सकते हैं अगर बीटीसी डंप नहीं करता है, यानी बीटीसी 36,000 से नीचे नहीं जाता है तो ये कॉइन भी 22, 21 यूएसडी से नीचे नहीं जाएगा और ओवरऑल ऊपर ही मूव करेगा। जैसे बीटीसी 36 वाले लेवल को मेंटेन किए हुए हैं, बीटीसी वापस 37,000 या ऊपर वाले लेवल को ट्राई करता है तो ये कॉइन डबल स्पीड में वापस ऊपर वाले लेवल को ट्राई करेगा और 26, 28 वाले लेवल को अभी 2-4 दिन के अंदर ट्राई कर लेगा। अगर बीटीसी डंप करता है तो ये कॉइन भी थोड़ा बहुत डंप कर सकता है, जिसमें प्राइस जो वो 20 यूएसडी तक आ सकती है और फिर वापस बाउंस बैक लेके और ऊपर वाले लेवल को ट्राई कर। देखिए 26 से लेके 30 तक का हमारा नवंबर एंड तक का टारगेट था, जिसको इस कॉइन ने ऑलरेडी हिट किया है 26 को। तो अब ऐसा कंपलसरी नहीं है कि 30 पर प्राइस जाए, लेकिन अभी जिस टाइप से ये कॉइन बुलिश है और जिस टाइप से मूव कर रहा है, मैक्सिमम चांसेस है कि ये 27, 28 को वापस ट्राई करेगा। तो यहाँ कोई बहुत अच्छी और सेफ एंट्री तो आपको मिलने से रही, क्योंकि जो कॉइन लगातार 5 यूएसडी से मूव कर रहा है इस लेवल पर आपकी बाइंग जो वो रिस्की हो सकती है। लेकिन आप चाहें, आपके पास अच्छी खासी कैपिटल है तो एक थोड़ा सा पार्ट इसमें लगाकर आप 20-30% का क्विक प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास 1000 यूएसडी की कैपिटल, तो आप इसमें एक छोटा सा 100 यूएसडी का पार्ट लगा करके और क्विक प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। इसमें चांसेस हैं, बुलिश है, यहाँ से इजीली अभी 24-25 तो ट्राई करेगा ही, 25 से रिजेक्ट नहीं होता है तो वापस ये कॉइन 27-28 को ट्राई करेगा। तो मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि जिनके पास बहुत कम कैपिटल वो पूरी पूरी कैपिटल इसमें लगा दें।
मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो पर हमें फोकस करना है, एक ही कॉइन में पूरा अमाउंट नहीं लगाना है। जिस कॉइन में जैसा मैं आपको बताता हूँ, अगर ये रिस्की कॉइन है, रिस्की एंट्री है, तो उसमें टेन परसेंट लगाना है। देखिए एक होती है सेफ एंट्री जहाँ पर आप ट्वेंटी परसेंट मिनिमम लगाएंगे, और जो रिस्की एंट्री है वहाँ पर आपको सिर्फ टेन परसेंट ही लगाना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर इस कॉइन में ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और ट्वेंटी यूएसडी वाले लेवल पर, ट्वेंटी टू यूएसडी लेवल पर, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और ट्वेंटी टू यूएसडी वाले लेवल पर आप एंट्री लेकर के और ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट का टारगेट रख सकते हैं। वहाँ तक ये क्विक मूव करके और आपको एक अच्छा खासा ट्वेंटी परसेंट तक का प्रॉफिट दे जाएगा, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट। अगर ट्वेंटी से नीचे प्राइस आती है तो फिर और भी ड्रॉप होने के चांसेस है। तो ट्वेंटी से नीचे प्राइस कब आएगी? जब बीटीसी ड्रॉप करेगा, बीटीसी थर्टी सिक्स से नीचे या थर्टी फाइव से नीचे आएगा, तो इसके लिए भी आपको अवेयर रहना है। यहाँ पर एंट्री जो है वो सेफ नहीं है। हाँ, जिन्होंने प्रीवियस लेवल्स पर बाई करके रखा हुआ है, जैसे मैंने यहाँ पर भी एक एंट्री आपको बताई थी और इस लेवल पर भी एक एंट्री मैंने आपको बताई थी सिक्सटीन, सेवनटीन, फिफ्टीन के अराउंड में, सिक्सटीन के अराउंड में। तो यहाँ जिन्होंने बाई करके रखा हुआ है, जिनकी फिफ्टीन के अराउंड या उससे नीचे की बाइंग, वो ऑलमोस्ट सेफ है, वो होल्ड कर सकते हैं वापस। अगर उन्होंने, देखिए जब मैं आपको मैक्सिमम टारगेट बताता हूँ कि ट्वेंटी सिक्स से थर्टी यूएसडी तक जा सकता है, तो आप अगर होल्ड रखते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट लेवल पर आपको फिफ्टी परसेंट और ट्वेंटी नाइन या थर्टी यूएसडी पर बाकी फिफ्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। इस टाइप से आपको इन लेवल्स पर प्रॉपर सेलिंग करनी है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टाइम आपको होल्ड रखना है या पूरी की पूरी, पूरा का पूरा जो अमाउंट है या पूरे कॉइन्स है वो एक ही लेवल पर सेकंड टारगेट पर ही आप सेल करें। इसके अलावा जिन्होंने, जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद का रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सब एजुकेशन पर्पस है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.